हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel tet fact academy में। मैं हूं शशिकांत राय और आज का वीडियो जो है प्राथमिक शिक्षक बहाली की राह देख रहे हैं सातवें चरण के अभ्यर्थियों के लिए है। और इसके साथ ही ये वीडियो जो है काफी इंपॉर्टेंट है बिहार स्टेट 2019 के पास अभ्यर्थी और बिहार स्टेट 2012 के पास अभ्यर्थी जो कि सितंबर में आने वाले नोटिफिकेशन का इंतजार कर रहे हैं। लगभग जो है 80,000 से ऊपर पद आने वाले हैं। बिहार शिक्षा विभाग की तरफ से ये बताया गया कि लगभग 1 लाख पदों पर जो है हाई स्कूल इंटर की जो है बहाली करेंगे शिक्षक पद के लिए। और इसके साथ ही प्राथमिक शिक्षक पद के लिए भी यही बताया जा रहा है कि 50,000 की 48,000 लगभग पद जो छठे चरण के खाली हैं उनको, और जो ब्यौरा जो है कलेक्ट किया जा रहा है उसको मिला के वो भी लगभग जो है 1 लाख या 1.25 लाख के आसपास जो है वैकेंसी आ सकती है। और उसकी उम्मीद अक्टूबर नवंबर में है, जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था। यहाँ पर आज जो वीडियो का मेन पॉइंट है वो यह है कि आखिर में इतना आवेदन करने के बाद या इतनी सीटें कैसे बच जाती हैं, इस पर हम बात करेंगे। और पहले भी मैंने आपको जो है एक वीडियो बनाया था कि आवेदन जो है क्यों करने चाहिए अधिक मात्रा में, तो लोगों ने सवाल पूछा था, तो उसमें मैं उसको जो है क्लेरिफाई नहीं कर पाया था सही तरीके से। आज के वीडियो में हम आपको जो है क्लेरिफाई करेंगे कि आखिर आवेदन अधिक क्यों करने चाहिए। तो जो भी शिक्षक अभ्यर्थी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको ऐसे ही बहुत सारे वीडियो देखने के लिए मिलेंगे जो कि आने वाले सातवें चरण की बहाली में आवेदन से लेकर के ज्वाइनिंग तक के लिए आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपको क्लिक करना होगा सब्सक्राइब बटन पे और उसके बाद बेल आइकन पे प्रेस करिएगा। ऑल पे क्लिक करेंगे तो आपको सारे वीडियो के नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे। यहाँ पर आपने देखा कि छठे चरण की शिक्षक बहाली जो चली 94,000 सीटों के लिए, उसमें से लगभग 48,000 पद खाली रह गए। ये 48,000 पद ऐसी नियोजन इकाइयों में थे जहां पर अभ्यर्थियों ने आवेदन नहीं किया था। अगर अभ्यर्थियों ने आवेदन किया होता तो उनको दूसरी काउंसलिंग, तीसरी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने का मौका मिलता और बिहार शिक्षा विभाग भी काउंसलिंग को इस तरीके से क्लोज नहीं करता। ये काउंसलिंग लगभग पांचवें छठे चरण तक जाती। चूंकि अभ्यर्थियों ने वहां पर आवेदन नहीं किया था, अतः बिहार शिक्षा विभाग को विवश होकर के वो काउंसलिंग प्रक्रिया को तीसरे चरण के बाद जो है समाप्त करना पड़ा और फिर विशेष चक्र काउंसलिंग के बाद जो है पूरी प्रक्रिया को समाप्त कर दिया गया। तो यहाँ पर आपने ये देखा कि आवेदन न करने की वजह से उन नियोजन इकाइयों में चौथे चरण या पांचवें चरण की काउंसलिंग नहीं हुई और इसके साथ ही जो अभ्यर्थी थे जिनके परसेंटेज हाई थे, अभी भी आप मेरे कमेंट बॉक्स को चेक कर सकते हैं, उसमें अभी भी जो है लोग कमेंट्स करते हैं कि 70% वाले, 65% वाले, 64% वाले, कहीं कहीं तो 75% वाले भी व्यक्ति जो है अभी तक नियोजित नहीं हुए हैं छठे चरण की बहाली में। कारण यह था कि उन्होंने आवेदन नहीं किया था। तो आवेदन करना अधिक मात्रा में इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है ताकि आप अधिक से अधिक काउंसलिंग प्रक्रिया में पार्टिसिपेट कर सकें। आपके जो काउंसलिंग के जो चरण चलते हैं, प्रथम चरण, द्वितीय चरण, तृतीय चरण, चौथा चरण, ये जो है काफी इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपने मान लिया कि कम नियोजन इकाइयों में आवेदन किया है तो आप एक या दो चरण तक ही काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर पाते हैं।
क्योंकि जब पद बचते हैं और अगर आपने उन नियोजन इकाइयों में काउंसलिंग नहीं कराई है जहां पे तीसरे या चौथे चरण की काउंसलिंग होनी है, तो आप वहां पे काउंसलिंग के लिए नहीं जा पाते हैं और आपकी नियुक्ति या नौकरी आपको नहीं मिल पाती है। तो कोशिश ये करना है कि अधिकतम नियोजन इकाइयां जहां पर अधिकतम सीटें हों, चाहे वो आपकी कैटेगरी में हो चाहे यूआर में हो, आपको वहां पर आवेदन करना चाहिए। अगर आपने अधिक मात्रा में आवेदन नहीं किया है तो काउंसलिंग के जो चरण होते हैं उनको भी सरकार देखती है कि अब यहाँ पे अभ्यर्थी नहीं मिल रहे हैं, तो काउंसलिंग प्रक्रिया को बंद कर दिया जाता है। उसका नतीजा ये निकलता है कि कुछ अभ्यर्थियों ने वहां पे आवेदन किया रहता है, लेकिन संख्या अधिक ना होने के कारण काउंसलिंग प्रक्रिया बंद होने से उनके भी नौकरी से वो वंचित हो जाते हैं। तो करना यही है कि आपको अधिक मात्रा में आवेदन करना है। अब आप कहेंगे सातवें चरण की जो प्रोसेस होगी वो तो ऑनलाइन होगी, सेंट्रलाइज होगी, लेकिन वहां पर भी आपको ये ध्यान रखना है कि ऑनलाइन और सेंट्रलाइज होने के बावजूद भी आपको अधिक से अधिक मात्रा में नियोजन इकाई में अप्लाई करना होगा, क्योंकि सातवें चरण की बहाली में जो नियम एक बनकर आया है वो ये है कि अंतिम जो नियोक्ता है या जो नियोक्ता का जो पावर है आवेदन लेने का, ठीक है, ऑनलाइन आवेदन लेने का, काउंसलिंग कराने का, ज्वाइनिंग कराने का, उसका जो पावर है वो अभी भी पंचायती राज और नगर निकाय को ही दिया गया है, वही आवेदन लेंगे। तो ऑनलाइन और सेंट्रलाइज प्रोसेस में भी आपको ध्यान रखना है कि अधिक से अधिक मात्रा में आवेदन करना है। ठीक है, अब आपको कहीं घूमने तो जाना नहीं है, आप साइबर कैफे में बैठ करके आसानी से जो है भर सकते हैं, आवेदन कर सकते हैं और या अपने मोबाइल से भी कर सकते हैं। तो ये चीज ध्यान रखना है कि सातवें चरण की बहाली प्रक्रिया में आप अधिक से अधिक आवेदन करें ताकि जो चक्र होता है काउंसलिंग का उसकी संख्या ज्यादा से ज्यादा हो और आपको ज्यादा बार मौका मिले काउंसलिंग कराने का। तो उम्मीद करते हैं कि इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो जल्दी मिलते हैं अपने नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, धन्यवाद।